नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में Moto G85 5G Vs Realme C61 का फुल डेप्थ comparison करने वाले हैं। इसके अलावा इसी कीमत में आने वाले दूसरे स्मार्टफोन की जानकारी भी आपको वीडियो के लास्ट में देंगे। सबसे पहले बात करते हैं दोनों फ़ोन के डायमेंशन की। दोनों फ़ोन की लेंथ की बात करें तो G85 में 6.37 इंच जबकि C61 में 6.59 इंच की लेंथ मिलती है। विड्थ की बात करें तो G85 में 2.88 इंच जबकि C61 में 3.02 इंच की विड्थ मिलती है। बात करें थिकनेस की तो G85 में 0.3 इंच जबकि C61 में 0.31 इंच की थिकनेस मिलती है, जो कि G85 से ज़्यादा है। अब बात करते हैं वेट की तो G85 में 172 ग्राम्स जबकि C61 में 187 ग्राम्स का वेट देखने को मिलता है, जो कि G85 से ज़्यादा है। चलिए अब हम डिस्प्ले की तुलना करते हैं। डिस्प्ले टाइप की बात करें तो G85 में पॉल कैरेट कैरेट 3D curve display जबकि C61 में IPS LCD की डिस्प्ले मिलती है। एस्पेक्ट रेशियो दोनों फ़ोन में सेम ही 20:9 मिलता है। डिस्प्ले साइज की बात करें तो G85 में 6.67 इंचेस जबकि C61 में 6.78 इंचेस मिलती है। डिस्प्ले रेजोल्यूशन G85 में 1080x 2400px FHD+ और C61 में 720x 1600px HD+ मिलता है। Screen to body ratio G85 में 90.8% जबकि C61 में 86.54% मिलता है। बात करें PPI density की तो G85 में 395 पिक्सेल प्रति इंच जबकि C61 में 259 पिक्सेल प्रति इंच मिलती है। अब देखते हैं डिस्प्ले के अन्य फीचर्स यानी विशेषताएं की, जो कि mobile फ़ोन का महत्वपूर्ण हिस्सा है। अब बात करते हैं सबके पसंदीदा फीचर्स कैमरा की। दोस्तों, सबसे पहले बात करें मेन कैमरा की तो G85 में दो कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा और आखिर में अल्ट्रा वाइड एंगल कैमरा देखने को मिलता है। और C61 की बात करें तो इसमें एक कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि प्राइमरी कैमरा देखने को मिलता है। बात करें वीडियो कैमरा की तो G85 में 14 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं और C61 की बात करें तो उसमें 4 डिफरेंट टाइप के फीचर्स मिल जाते हैं। अब बात करें फ्रंट कैमरा यानी कि सेल्फी कैमरा की तो दोनों फ़ोन में सिंगल कैमरा देखने को मिलता है, जिसमें कि 4 डिफरेंट फीचर्स मिलते हैं। आइए अब बात करते हैं हार्डवेयर के बारे में, जिसमें हम CPU, GPU और RAM की जानकारी देखेंगे।
हार्डवेयर में सबसे पहले CPU, जो कि स्पीड के हिसाब से देखा जाए तो फ़ोन में सबसे इम्पोर्टेंट पार्ट है, उसकी डिटेल्स देखते हैं। GPU की बात करें तो G85 में Adreno 619 जबकि C61 में Mali G57 मिलता है। चिपसेट की बात करें तो G85 में Qualcomm Snapdragon 6 Gen 3 और C61 में Unisoc T612 मिलता है। बात करें रैम की तो G85 में 2 ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसमें 8 GB 12 GB की रैम मिलती है, जबकि C61 में 2 ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसमें 4 GB 6 GB RAM मिल जाती है। बात करें इंटरनल मेमोरी, जिसको हम स्टोरेज भी कहते हैं, वो G85 में 2 विकल्प देखने को मिलता है, जिसमें 128 GB 256 GB की स्टोरेज मिलती है, जबकि C61 में 2 विकल्प देखने को मिलता है, जिसमें 64 GB 128 GB storage मिल जाती है। एक्सपैंडेबल मेमोरी की बात करें तो G85 में जबकि C61 में अप टू 2 टेराबाइट्स है। ऑपरेटिंग सिस्टम दोनों फ़ोन में Android V14 देखने को मिलती है। बैटरी की बात करें तो दोनों फ़ोन में 5000 mAh देखने को मिलती है। आइए अब मेन फीचर को देखते हैं। कलर्स की बात करें तो G85 में 3 कलर्स जबकि C61 में 2 कलर्स ऑप्शन मिलते हैं। सब इंफॉर्मेशन देखने के बाद बात करें प्राइस की तो G85 में 2 वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि 8 GB RAM 128 GB storage के साथ 16,999 रुपीस, 12 GB RAM 256 GB storage के साथ 18,999 रुपीस में मिल जाता है। वही अगर बात करें C61 की तो उसमें 2 वेरिएंट देखने को मिलते हैं, जो कि 4 GB RAM 64 GB storage के साथ 7,699 रुपीस, 6 GB RAM 128 GB storage के साथ 8,999 रुपीस में मिलते हैं। दोस्तों अब बात करते हैं प्रॉन्स एंड कॉन्स यानी कि फ़ायदे और नुकसान की तो Moto G85 5G में 8 फ़ायदे और 7 नुकसान देखने को मिलता है, जबकि बात करते हैं realme C61 की तो उसमें 7 फ़ायदे और 8 नुकसान देखने को मिलता है। फाइनली बात करें है रिजल्ट की तो डिस्प्ले में दोनों फ़ोन सेम ही है। मेन कैमरा में G85 आगे है, फ्रंट सेल्फी कैमरा में दोनों फ़ोन सेम ही है, परफॉर्मेंस में दोनों फ़ोन सेम ही है। दोस्तों अब हम सेम प्राइस में आने वाले दूसरे फ़ोन को भी देख लेते हैं। पहले कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Vivo Y200e 5G है, दूसरा Oppo F25 Pro 5G है, तीसरा Tecno Camon 30 5G है और लास्ट कॉम्पिटिटर फ़ोन की बात करें तो उसमें Nothing Phone 2a 5G है। और ये सारे फ़ोन की डिटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। प्रिय दोस्तों, अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो कृपया इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।